जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लोग डिस्कस करेंगे फाइंडिंग ऑफ oxidation और reduction in organic compounds. आज हम लोग ऑर्गेनिक रिएक्शंस में कौन कंपाउंड ऑक्सीडाइज हुआ है या कौन रिड्यूस हुआ है उसको एक नए तरीके से पहचानना सीखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं।
Oxidation or reduction of any organic compound cannot be find out by the use of oxidation number or oxidation state method as it is not consistent. आपको याद होगा आपने छोटी क्लास में oxidation चैप्टर के अंदर, जिसका नाम हिंदी में ऑक्सीकरण होता है बच्चों, वहाँ पे oxidation नंबर मेथड की हेल्प से डिफरेंट कंपाउंड्स का oxidation और reduction को फाइंड आउट करना सीखा होगा। याद आया ना आपको? हाँ बिल्कुल सही।
लेकिन ऑर्गेनिक Chemistry में हम लोग oxidation नंबर या oxidation स्टेट मेथड यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि वहां पर इसकी वैल्यू बदलती रहती है, एक जैसी नहीं आती है। ध्यान रखिएगा। सवाल ये उठता है कि सर जब हमको oxidation नंबर मेथड यूज नहीं करना है तो हम लोग पहचानेंगे कैसे कि कौन सा कंपाउंड ऑक्सीडाइज हुआ है और कौन सा रिड्यूस। बड़ी हो रही है टेंशन, तो भैया मत लो टेंशन जब है Chemistry Junction. तो आइए देखते हैं कैसे। Finding of oxidation or reduction in an organic compound is determined by the oxidation level method. बच्चों ये है वो हमारा मेथड, oxidation level method के जरिए हम लोग किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन के अंदर कौन सा कंपाउंड ऑक्सीडाइज हो रहा है कौन सा रिड्यूस हो रहा है ये इजीली पता कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे oxidation level method लगाना और उसके टाइप। शुरुआत करते हैं oxidation लेवल जीरो से। Oxidation level for carbon atom in an organic compound is zero when it is bonded to hydrogen or carbon or both as in case of alkanes. बच्चों किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में कार्बन का oxidation लेवल जीरो तब माना जाता है जब वो कार्बन की सारी वैलेंसी यानी कार्बन जो है वो केवल हाइड्रोजन से या फिर कार्बन से जुड़ा होता है, जैसा कि आप एल्केन में देखते हैं वहां पर कार्बन का, उस कार्बन का oxidation लेवल जीरो होगा। नहीं हुआ है क्लियर? एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं ना, आइए मेरे साथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं हम लोगों ने यहाँ पर तीन एग्जाम्पल आपके लिए लिए हैं। तीनों एग्जाम्पल जो हैं बच्चों वो एल्केन से हैं। पहले वाला मीथेन है, दूसरे वाला प्रोपेन है और तीसरे वाला क्या है सर, टू टू डाइमिथाइल प्रोपेन। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, इस वाले कंपाउंड में, इस ऑर्गेनिक कंपाउंड में इस वाले कार्बन का oxidation लेवल जीरो होगा क्योंकि इसकी चारों वैलेंसी, चारों बॉन्ड जो हैं वो केवल हाइड्रोजन से सेटिस्फाई हैं, इस पर केवल हाइड्रोजन लगे हैं। अब दूसरे वाले कंपाउंड में आप देखिए, इस वाले कार्बन को मैंने अंडरलाइन किया, तो यहाँ पर अंडरलाइन कार्बन का हम लोग oxidation लेवल देखेंगे तो आप ध्यान से देखिए इस कार्बन पे, सेंटर वाले कार्बन पे लगे हुए एटम कौन से हैं? तो यहाँ पे दो हाइड्रोजन लगे हैं और दो जो हैं वो सी एस थ्री लगे हैं। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक एनवायरनमेंट सेम है। तो बच्चों इस सेंटर वाले कार्बन का oxidation लेवल जीरो होगा और अगर आप इनका भी निकालें इन तीनों कार्बन का, तो इन तीनों कार्बन का यहाँ पे oxidation लेवल जीरो ही है। अब यहाँ पर आते हैं सर इस वाले सेंट्रल कार्बन का oxidation लेवल क्या होगा, क्योंकि बच्चों ऑर्गेनिक कंपाउंड में जनरली हम लोग सेंट्रल कार्बन को देखते हैं। तो यहाँ पे सेंट्रल कार्बन पे कौन सा एटम लगा है आपको ये देखना है कि क्या वो कार्बन या हाइड्रोजन है। तो सर देखिए यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन है। कार्बन की चारों वैलेंसी जो है वो कार्बन से सेटिस्फाई हो रही है, कार्बन यहाँ पे बॉन्डेड है। और ऐसा कंपाउंड जिसमें कार्बन जो होता है वो केवल हाइड्रोजन या फिर कार्बन से अटैच होता है, वहां पर उस कार्बन का oxidation लेवल जीरो होता है। क्लियर हुआ आपको? तो चलिए फिर अगले लेवल पे चलते हैं ना, लेते हैं अगला level oxidation level one. Oxidation level for the carbon atom will be 1 when one electronegative atom, namely nitrogen, oxygen, sulfur, halogen bonded by a single bond. Example, alcohols, haloalkanes, nitroalkanes, etc. किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में कार्बन एटम को oxidation लेवल एक तब दिया जाता है बच्चों जब उस कार्बन से नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर या फिर हैलोजन एटम में से कोई एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम सिंगल बॉन्ड बना के जुड़ा होता है, जैसे कि अल्कोहल, हेलोएल्केन्स और नाइट्रोएल्केन्स में। ये कुछ कंपाउंड हम लोग एग्जाम्पल के साथ क्लियर करते हैं और आपको बताते हैं कि oxidation लेवल एक कैसे होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पहला हमारा मिथेनॉल है, दूसरा हमारा इथेनॉल है और तीसरा हमारा नाइट्रोइथेन है। क्या ये आपको क्लियर है? अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूं कि कैसे इनऑर्गेनिक कंपाउंड में कार्बन का oxidation लेवल एक हो सकता है। तो मैंने यहाँ पर इन तीनों कंपाउंड का बॉन्ड स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कार्बन जो है इस पर OH लगा हुआ है। तो आप देखिए यहाँ पर इस कार्बन पे तीन हाइड्रोजन लगे हैं, लेकिन चौथा जो है वो हाइड्रोजन नहीं है बल्कि इलेक्ट्रोनेगेटिव O है और इसने सिंगल बॉन्ड बनाया है। तो इस कार्बन का oxidation लेवल वन होगा। क्लियर है? अगर यहां पर हाइड्रोजन आ जाता तो इसका लेवल जीरो होता, लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम आया है, उसने सिंगल बॉन्ड बनाया है, इसलिए इसका oxidation लेवल एक होगा, वन होगा। आप देख सकते हैं दूसरे एग्जांपल पे दो हाइड्रोजन लगे, कार्बन लगा है। अब देखिए चौथा जो एटम है वो हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इलेक्ट्रोनेगेटिव ओ लगा है। तो आपको बताया था एन ओ एस या फिर हैलोजन में से कोई भी एक एटम अगर कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड बनाता है तो वो कार्बन जिससे वो सिंगल बॉन्ड बना के जुड़ा है उस कार्बन का oxidation लेवल एक होगा। तो यहां पर इस कार्बन का oxidation लेवल एक है। क्या ये क्लियर है आपको? लेकिन इस वाले का जीरो है, ध्यान रखिएगा।
अब देखते हैं सर नाइट्रोइथेन में, तो यहाँ पर इस कार्बन का हमने बनाया बॉन्ड स्ट्रक्चर, तो आप देखिए यहाँ पे कार्बन पे हाइड्रोजन लगे हैं, कार्बन लगा है, it's okay, लेकिन यहाँ पर लगा है नाइट्रोजन, और आप जानते हैं नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ने सिंगल बॉन्ड बनाया है, तो बताओ इस कार्बन का oxidation लेवल क्या होगा? जीरो? नहीं सर, वन। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, हम चलेंगे अगले लेवल पे जो है oxidation लेवल टू। तो आइए organic compound में oxidation लेवल टू पहचानना सीखते हैं। Is given when carbon atom makes two bond with electronegative atom. Example aldehyde, ketone, imine, diols. बच्चों oxidation लेवल किसी भी organic compound में उस कार्बन को दिया जाता है जो दो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ दो बॉन्ड बनाता है। कैसे, आइए देखते हैं। हमारे यहाँ पे एग्जाम्पल रेडी है। पहला एग्जाम्पल एल्डिहाइड है, दूसरा कीटोन है, क्लियर है, और ये वाला हमारा तीसरे वाला डाइओल है, और चौथे वाला हमारा इमीन है। ये एग्जाम्पल हमने यहाँ पे मेंशन किए थे। इसके अलावा और भी हो सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे केवल चार एग्जाम्पल लिए हैं, इनको ही समझ लीजिए, तो बाकी तो अपने आप आपको क्लियर हो जाएँगे। अब इनका बनाते हैं बॉन्ड स्ट्रक्चर। इन कंपाउंड्स का आपको बॉन्ड स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा। ध्यान से देखिए, यहाँ पर इस कार्बन पे तीन एच लगे हैं, एक कार्बन लगा है तो इसका तो oxidation लेवल कितना होगा, इसका जीरो होगा, क्लियर है। लेकिन इस कार्बन को देखिए, इस कार्बन में ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप देखिए इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम आ गया है, NOS halogen में से एक O आ गया है, दो बॉन्ड बना रहा है। देखिए कीटोन के अंदर इस वाले कार्बन को देखिए सर, यहाँ पर इस कार्बन का oxidation लेवल हमको निकालना है, तो यहाँ पे देखिए कार्बन लगा है, इधर कार्बन लगा है, लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम एक आया है और उसने दो बॉन्ड बनाए हैं। अब देखिए अगले कंपाउंड डाइओल है, तो यहाँ पर इस कार्बन की और इसकी बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर इस कार्बन पे एक इलेक्ट्रोनेगेटिव ओ ने एक बॉन्ड बनाया है, यहाँ पर भी एक बनाया है। इसको देखिए यहाँ पे हो क्या रहा है सर, यहाँ पे डबल बॉन्ड बनाया है Na, ये इमीन का एग्जाम्पल है। अब थोड़ा इसको और समझते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने एल्डिहाइड में डबल बॉन्ड ओ, तो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ओ ने यहाँ पे दो बॉन्ड बनाए हैं, तो आपको यहाँ पर ये कंसीडर करना है कि इस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ने यहाँ पर ये दो बार जुड़ा है। डबल बॉन्ड का मतलब क्या है, दो बार बॉन्ड बनाया है, सिंगल सिंगल, लेकिन कंसिडर आपको सिंगल ही करना है। अब यहाँ पे चलते हैं, तो यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ था, तो यहाँ पे आपने ये कंसिडर किया कि ऑक्सीजन जो है वो इस कार्बन के साथ दो बार जुड़ा है सिंगल बॉन्ड बना के। यहाँ पर ऐसा नहीं हो सकता है, तो यहाँ पर ऐसा नहीं हो सकता है, इन दोनों कार्बन का oxidation लेवल वन होगा। क्लियर है, पहचान पाएँगे आप, इसलिए इसको यहाँ मिक्स किया था, तो यहाँ पे डायोल नहीं चलेगा।
अब बच्चों इसको देखिए, इमीन को यहाँ पे डबल बॉन्ड एन एच है, तो डबल बॉन्ड बनाया है, तो यहाँ पर आपको ये कंसिडर करना है कि ये नाइट्रोजन जो है आपका दो बार जुड़ा है सिंगल बॉन्ड बना के। तो आपने कहा था कि जब इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम सिंगल बॉन्ड से जुड़ा होता है, एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एक सिंगल बॉन्ड से जुड़ा होता है तो oxidation लेवल वन होता है, लेकिन यहाँ पे दो बार जुड़ा है सिंगल बॉन्ड बना के, तो मतलब क्या हुआ, इस कार्बन का oxidation लेवल टू होगा। यहां पर इस वाले कार्बन का oxidation लेवल टू हुआ। टू कैसे हुआ, क्लियर है आपको? यहां पे इनका वन वन होगा क्योंकि यहां पे इलेक्ट्रोनेगेटिव ने सिंगल बॉन्ड बनाया है, एकल बॉन्ड बनाया है, यहां पे नाइट्रोजन ने दो बॉन्ड बनाए हैं, तो इस कार्बन का oxidation लेवल सर टू होगा। क्लियर है ना, टू कैसे हुआ? देखिए सर नाइट्रोजन जुड़ा हुआ है, नाइट्रोजन जुड़ा हुआ है। चलिए आगे चलते हैं अगले लेवल पर। अगला है जी हमारा oxidation level three. It is claimed only when carbon atom makes three bond with electronegative atom. Example carboxylic acid, nitriles etcetera. बच्चों आपको ध्यान रखना है कि किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में वो कार्बन जिससे तीन इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम सिंगल बॉन्ड बना के जुड़े होते हैं वो कहलाता है oxidation लेवल थ्री वाला कार्बन। कैसे, एग्जाम्पल से क्लियर करेंगे हम। यहाँ पर केवल दो एग्जाम्पल लिए हैं, एक लिया है हमारा एसिटिक एसिड, दूसरा लिया है हमने नाइट्राइल। यहाँ पे देखिए मुझे इस कार्बन की बात करनी है तो इस कार्बन पे लगा हुआ है एक सिंगल बॉन्ड बना के OH, ये क्लियर हुआ। लेकिन यहाँ पे इस इलेक्ट्रोनेगेटिव O ने दो बॉन्ड बनाए हैं जिसको कंसिडर करते हैं कि ये ऑक्सीजन दो बार जुड़ा है इस कार्बन से सिंगल बॉन्ड बनाए, क्लियर हुआ। तो आप देखिए इस कार्बन से, इस कंपाउंड के अंदर इस कार्बन से कितने इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम सिंगल बॉन्ड बना के जुड़े हैं, वन टू थ्री, तो इस कार्बन का oxidation लेवल थ्री होगा। इसी तरह यहां पर इस कार्बन की अगर बात करें तो बच्चों इस कार्बन पे देखिए नाइट्रोजन जो है ट्रिपल बॉन्ड बना के जुड़ा हुआ है, तो इसका मतलब है कि ये नाइट्रोजन तीन बार यहाँ पे सिंगल बॉन्ड बना के आपको मानना पड़ेगा, कंसिडर करना पड़ेगा। तो बताइए इस इलेक्ट्रोनेगेटिव नाइट्रोजन ने कितने बॉन्ड बनाए हैं, तीन, वन टू थ्री, तो इस कार्बन का oxidation लेवल थ्री होगा। क्लियर हुआ। अगला है जी हमारा oxidation लेवल फोर। तो only when carbon atom bonded with four electronegative atoms, example urea, thiourea, cyanamide.
आपको ध्यान रखना है कि ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसमें कार्बन एटम चार इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ में चार सिंगल बॉन्ड बनाता है, तब उस कार्बन का oxidation लेवल चार होगा।
एग्जाम्पल रहेंगे यूरिया, थायोयूरिया, साइनामाइड एटसेट्रा। ये हमारे हैं यूरिया, थायोयूरिया और साइनामाइड, ये इनके स्ट्रक्चर हैं जी। देखिए बच्चों यूरिया में इस वाले कार्बन पे तीन इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, दो एन और एक ओ आपको जुड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। एन जो है वो सिंगल बॉन्ड से लगा हुआ है, लेकिन ऑक्सीजन ने बनाया है डबल बॉन्ड। जब आप इसको यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे ये डबल बॉन्ड जो है ओ का, ये आपको दो बार सिंगल सिंगल बना के कंसिडर करना होता है। तो उसका मतलब डबल बॉन्ड ओ का मतलब हुआ कि ऑक्सीजन के दो एटम इस कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड बना के जुड़े हुए हैं। तो देखिए यहाँ पर कुल कितने इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम सिंगल बॉन्ड बना के जुड़े हुए हैं सर? फोर। तो यहाँ पर इस वाले कार्बन का oxidation level फोर होगा। अब देखिए थायोयूरिया के अंदर ये वाला जो कार्बन है इसको फोकस कीजिए, यहाँ पर दो नाइट्रोजन सिंगल बॉन्ड बना के जुड़े हैं, लेकिन इस सल्फर ने डबल बॉन्ड बनाया है, तो ये आपको दो बार सिंगल सिंगल बना के कंसिडर करना है। अब बताइए इस कार्बन पे कितने इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ने सिंगल बॉन्ड बनाया है? वन टू थ्री फोर। तो इस कार्बन का oxidation लेवल भी चार होगा। आइए मेरे साथ करिए थोड़ा सा विचार इस वाले कार्बन पे। तो यहाँ पे साइनामाइड में अगर आप देखें इसका बॉन्ड स्ट्रक्चर, तो यहाँ पे कार्बन के साथ में दो नाइट्रोजन एटम लगे हैं, लेकिन एक ने बनाया है ट्रिपल बॉन्ड। ट्रिपल का मतलब हुआ कि ये नाइट्रोजन यहाँ पे कार्बन पे तीन बार सिंगल बॉन्ड बना के जुड़ा होगा। और सर ये हमारा हो गया एन एच टू। क्लियर है बच्चों? तो बताइए इस कार्बन पे कितने इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ने सिंगल बॉन्ड बनाए हैं? आंसर है चार। तो इस कार्बन का oxidation लेवल भी चार होगा। क्लियर हुआ? Note, for reduction all levels will be reverse except oxidation level zero. बच्चों हमने यहां पर पांच लेवल देखे, oxidation level zero, one, two, three, four, clear है? तो उसमें जीरो वाला छोड़ दीजिए और oxidation लेवल एक, दो, तीन, चार में अगर उल्टा हो रहा है
तो समझ जाइए कि वहां पर reduction हो रहा है।
तो reduction वाले केस में बच्चों oxidation का उल्टा कंसिडर करना है। आइए मैं आपको एग्जांपल से क्लियर कराता हूं। ये है हमारी प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स। यहाँ पे आपको oxidation और reduction पहचानना है। तो यहाँ पे बच्चों आपको तीन एग्जाम्पल दे रखे हैं, चार एग्जाम्पल एक नीचे है वो आपको अभी दिखाई पड़ेगा। तो यहाँ पे इन चारों क्वेश्चन को आपको करना है, कमेंट सेक्शन में आपको आंसर देना है, पहचानना है कि प्रोडक्ट का oxidation हुआ है या फिर reduction हुआ है। क्लियर है, पहचान पा रहे हैं चीजों को? चलिए पहला क्वेश्चन तो मैं आपके साथ डिस्कस जरूर करूंगा। पहले एग्जाम्पल में देखिए आपने मीथेन का कराया है क्लोरिनेशन। अब यहां पर इस कार्बन की अगर देखें तो इसमें चार एच लगे हैं, तो वो कार्बन जिससे हाइड्रोजन या कार्बन कंबाइन होते हैं उस कार्बन का oxidation लेवल जीरो होता है। अब यहाँ पे क्लोरिनेशन के बाद बन गया है क्लोरोमीथेन। तो यहाँ पे इस कार्बन की अगर बात करें तो इसकी जो चार वैलेंसी है उनमें से चार में से तीन पर तो लगा है हाइड्रोजन और चौथा लगा है सीएल। क्लियर हो पा रहा है ना? देखिए कुछ ऐसे ही यहाँ पे लगा देता हूं सीएल, यहाँ पे लगा देता हूं एच। क्यों बंधु, समझ में आया कि नहीं आया? ये देखिए तो आप ही बताओ इस कार्बन में क्या लगा है? सर एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ने सिंगल बॉन्ड बनाया है। तो बताइए इसका oxidation लेवल क्या होगा? वन, और उसका क्या था जी? जीरो। तो बताइए यहाँ पे oxidation लेवल क्या हुआ? सर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम का जुड़ना जो होता है वो oxidation कहलाता है, और oxidation लेवल भी यहाँ पर बढ़ के जीरो से एक हो गया है। तो ये सी एच फोर का यहाँ पे oxidation हुआ है। अगले वाले केस में यहां पर देखिए यहाँ पे दो सी एल लगे हैं, तो यहां पे दो सी एल लगे हैं, तो यानी कि इसका oxidation लेवल टू होगा, यहाँ पे थ्री होगा, यहाँ पे फोर होगा। बात समझ में आती है? तो इस रिएक्शन के अंदर oxidation हो रहा है मीथेन का। क्या ये आपको क्लियर है? Methane is oxidise here, methane यहाँ पे ऑक्सीकृत हुआ है, ऑक्सीकरण हुआ है। क्लियर है आपको? कहीं पर भी आप किसी भी स्टेप में ऐसा करके देख सकते हैं। अब बचे आपके ये तीन एग्जाम्पल, इसी तरीके से आपका मैं वेट कर रहा हूं बच्चों, आइए और जवाब दीजिए, देखते हैं कौन पहले सही जवाब देता है, कितने सही जवाब देता है।